जब किसी फिल्म को देखते हुए आपके आंखों में आंसू आ जाए तो इसका मतलब वो फिल्म आपके दिल को छू रही है, और अगर बार बार आंसू आए तो इसका मतलब बार बार वो आपके दिल को छू रही है। ये फिल्म देखते हुए जब मैं इमोशनल हुआ तो मैंने आसपास देखा, बहुत सारे लोगों के हाथ में रुमाल दिखा। वैसे भी फिल्म की रिलीज से पहले बड़े कॉन्फिडेंस से दिखाया जा रहा था तो समझ आ गया था कि फिल्म अच्छी है, लेकिन जब देखा तो लगा कि अच्छी नहीं शानदार है। akshay kumar टॉप फॉर्म में है। ये सरफिरी फिल्म आपको हिला डालती है, एक कॉमन मैन की पावर दिखाती है और आपको काफी मोटिवेट करती है। ये स्टोरी है आम आदमी के हवा में उड़ने के सपने की, आम आदमी के लिए हवाई जहाज का सफर मुमकिन करने की। ये फिल्म साउथ की फिल्म सूरराई पोट्रू की रीमेक है। कहानी है एक सरफिरे इंसान की जिन्होंने ये सपना देखा कि आम आदमी ट्रेन के किराए में हवाई जहाज का सफर कर सके, उसे एक रुपए में फ्लाइट की टिकट मिल सके। ये सिंप्लीफाइड डेकेन है। फाउंडर जीपीआर गोपीनाथ की जिंदगी से इंस्पायर्ड है। ओरिजिनल कोविड के टाइम आई थी, लेकिन ये कहानी थिएटर में देखी जानी चाहिए कि कैसे हवाई जहाज का सफर हमेशा के लिए बदल गया और आम आदमी के सपनों को पंख लग गए। ये एक शानदार फिल्म है। स्टार्टिंग से ही फिल्म आपको बांध लेती है। एक के बाद एक ट्विस्ट एंड टर्न्स आते हैं। जैसे ही आपको लगता है कि आप सब ठीक हो गया है, वैसे ही एक नया ट्विस्ट इस फिल्म में आ जाता है। अक्षय के उनके परिवार के साथ वाले सीन बहुत इमोशनल है। ये फिल्म आपको लगातार चौंकाती है, रुलाती है और एंटरटेन भी करती है। फिल्म में एक भी ऐसा मौका नहीं आता जब आप फोन देखो या बाहर चले जाओ। ये फिल्म आम आदमी की ताकत को दिखाती है और अगर आपको जिंदगी में मोटिवेशन चाहिए तो ये फिल्म आपको वो भी देगी। ये एक क्लीन फिल्म है जिसे पूरे परिवार के साथ देखा जा सकता है। बहुत टाइम के बाद akshay kumar ने एक ऐसा किरदार निभाया जो दिल पे लगा है। अक्षय इस फिल्म में आपको रुलाते हैं, आपको भरोसा दिलाते हैं कि कुछ नामुमकिन नहीं। उनके एक्सप्रेशन हर जगह कमाल के हैं, चाहे हार न मानने की जिद हो या फ्लाइट की टिकट के पैसे न होने पर अपने बीमार पिता के पास न पहुंच पाने की बेचारगी हो। अक्षय के इस कैरेक्टर को शिद्दत से उन्होंने निभाया, उनकी मेहनत दिखती है। राधिका मदान के करियर इस फिल्म के बाद बदल जाएगा। उनकी एक्टिंग बहुत शानदार है। अक्षय जैसे सुपरस्टार के सामने उनका कॉन्फिडेंस कमाल का है। अक्षय और उनकी शादी के लिए प्रपोज करने वाला सीन हो या जब वो अक्षय को बिजनेस प्रपोजल देती है, जिस कन्विक्शन से उन्होंने ये कैरेक्टर निभाया है वो चौंका देने वाली है। परेश रावल का काम अच्छा है, उन्हें और स्पेस मिलना चाहिए था। अक्षय की मां का रोल में सीमा विश्वास ने जान डाल दी। बाकी सारे कैरेक्टर्स का काम कमाल का है और सूर्या का कैमियो भी दिल जीत लेता है।